जितने भी हमारे साइट्रस वैरायटी के पौधे होते हैं, यानी कि विटामिन सी वाले फल होते हैं, उन सभी में पत्तियों से ज़्यादा फूल आते हैं, लेकिन वो सारे फूल फल में कन्वर्ट नहीं हो पाते हैं और फूल नीचे गिर जाते हैं। इसी क्रम में हमारा नींबू का पौधा भी आता है। आपने देखा होगा कि उस पर पत्तियों से ज़्यादा फूल आते हैं, लेकिन उसमें से अधिकांश फूल झड़ जाते हैं, कुछ ही फल में कन्वर्ट हो पाते हैं। तो आखिर ऐसा क्यों होता है, आज के वीडियो में मैं इसी टॉपिक पे चर्चा करूँगी और इनको किस तरीके से रोका जा सकता है और इनके क्या कारण होते हैं गिरने के, और फूल आने के बाद में कौन सी ऐसी हम फर्टिलाइज़र दें जिससे कि मैक्सिमम फूलों को हम फल में कन्वर्ट होने के लिए प्रेरित कर सकें। नमस्कार दोस्तों, मेरे यूट्यूब चैनल पर आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत है। फ्रेंड्स, नींबू का पौधा एक छोटा झाड़ीनुमा बारहमासी पौधा होता है जिसे कि गमलों में एयर लेयरिंग द्वारा लगाया जाता है और गमले की साइज़ 14 इंच से छोटी नहीं रखी जाती है, तभी गमले में ये अच्छी तरीके से फलता और फूलता है। इसे बहुत ही आसानी से टेरेस गार्डन में या फिर बालकनी में लगाया जा सकता है। तो अगर आपके नींबू के पौधे में भी फूल गिर रहे हैं तो उसका क्या कारण हो सकता है, आइए जानने की कोशिश करते हैं। तो नींबू के पौधे से जो फूलों का गिरने का मुख्य कारण होता है टेम्परेचर का सही ना होना, क्योंकि नींबू के पौधे को 6 से 8 घंटे की पूरी धूप चाहिए होती है। इसके अलावा जब 21 से 30 डिग्री सेल्सियस के बीच में टेम्परेचर होता है दिन का, तभी नींबू के पौधे पर अच्छी तरीके से फूल आते हैं। इसके कम या ज़्यादा होने से नींबू के पौधे के फूलों पर भी असर पड़ता है। दूसरी वजह फूलों के गिरने की होती है कि गमले की मिट्टी में नमी किस तरीके की है। तो फ्रेंड्स, जब पौधे पर फूल आ रहे हों तो गमले की मिट्टी में 50% नमी का होना काफ़ी ज़रूरी होता है। अगर इससे नमी कम होती है तो जो हमारे फूलों में पॉलिनेशन होता है उसकी कैपेसिटी घट जाती है, जिसके कारण भी हमारे पौधे से फूल गिरने लगते हैं। तीसरी वजह फूलों के गिरने की होती है कि पौधों पर अगर ज़्यादा प्रूनिंग करी जाती है, क्योंकि फ्रेंड्स नींबू के पौधे को ज़्यादा प्रूनिंग पसंद नहीं है और अगर हम ज़्यादा इस पर प्रूनिंग करते रहते हैं तो हमारे पौधे की ग्रोथ रुक जाती है। और जब नींबू के पौधे में पत्तियाँ कम हो जाती हैं तो वो अपनी जो एक्स्ट्रा भोजन होता है वो नहीं बना पाता है, क्योंकि नींबू के पौधे की खासियत होती है कि वो अपनी एक्स्ट्रा पत्तियों से ही भोजन को बनाता है। और अगर हम बार-बार इसकी कटिंग करते रहते हैं तो इसकी पत्तियाँ निकलती रहती हैं, जिसकी वजह से ये अपना भोजन नहीं बना पाता है और हमारा पौधा वीक हो जाता है। इसलिए भी जब उस पर फ्लावर आते हैं तो वो नीचे गिर जाते हैं।
चौथी वजह होती है फूलों के गिरने का कि हमारे बगीचे में पॉलिनेटर्स का ना होना, क्योंकि फ्रेंड्स किसी भी फूल को फल में बदलने के लिए पॉलिनेशन की ज़रूरत पड़ती है और ये पॉलिनेशन हमारा पॉलिनेटर्स के द्वारा होता है। तो अगर हमारे बगीचे में पॉलिनेटर्स ही नहीं है तो हमारे बगीचे में पौधों पर पॉलिनेशन नहीं होएगा, जिसकी वजह से हमारे पौधों के फूल फल में बदलने से पहले ही नीचे गिर जाएँगे। तो इसलिए बगीचे में हमेशा इस तरीके के फूल वाले पौधे लगाना चाहिए जिससे कि हमारे पॉलिनेटर्स बगीचे में बने रहें। इसके अलावा जो पौधे पर से फूल गिरने का बड़ा कारण होता है फ्रेंड्स, वो होता है कि पौधे को सही से न्यूट्रिशन नहीं मिल पा रहा है जो इसको मिलना चाहिए, या फिर पौधे पर किसी तरीके का इंसेक्ट लग गया है जिसकी वजह से भी पौधे पर से फूल नीचे गिर रहे हैं। चलिए बात करते हैं कि नींबू के पौधे पर से फूलों को गिरने से किस तरीके से रोका जा सकता है। तो फ्रेंड्स, पौधे को पर्याप्त मात्रा में छः से आठ घंटे की धूप दें। गमले की मिट्टी में नमी बराबर बनाए रखें, खासकर 50 परसेंट की नमी उस समय बनाएँ जब आपके पौधे पर फ्लावरिंग हो रही हो। इसके अलावा नाइट्रोजन रिच फर्टिलाइज़र दें, लेकिन जब पौधे पर फ्लावरिंग का समय हो उस समय इसको फास्फोरस रिच फर्टिलाइज़र दें। बगीचे में कुछ इस तरीके के फूल वाले पौधे ज़रूर लगाएँ जिन पे कि पॉलिनेटर्स आते हों, और समय-समय पर पौधे पर नीम ऑयल का स्प्रे करते रहें जिससे कि पौधे पर किसी तरीके का फ्लावरिंग के समय इंसेक्ट ना लगने पाए। इसके बाद जब हमारे पौधे पर फूल आ रहे हों तो उस समय हमको ऐसी इसको फर्टिलाइज़र देनी है जिससे कि हमारे फूल जो हैं वो मजबूत बने और वो ज़्यादा से ज़्यादा फल में कन्वर्ट हो सकें। तो चलिए मैं आपको दिखाती हूँ कि पौधे पर किस तरीके से फर्टिलाइज़र देनी है और कौन सी फर्टिलाइज़र देनी है। ये मेरा चौदह इंच के गमले में लगा हुआ नींबू का पौधा है और मैं इसी के लिए खाद को तैयार कर रही हूँ। तो फ्रेंड्स, इसमें डालने के लिए जो पहली खाद हमें लेनी है वो ढाई सौ ग्राम के करीब वर्मी कंपोस्ट लेनी है। इस समय हमें फ्लावरिंग का समय स्टार्ट है, इसलिए हमें काउडंग मैन्योर नहीं लेना है, क्योंकि काउडंग मैन्योर काफ़ी गर्म खाद होती है जिसकी वजह से हो सकता है कि समय से पहले ही हमारे फ्लावर झड़ जाएं। अब इसमें चार चम्मच के करीब बोन मिल पाउडर मिला लेते हैं। फ्रेंड्स, बोन मिल पाउडर में बहुत अच्छी मात्रा में फास्फोरस पाया जाता है और फास्फोरस का काम होता है पौधे पर जब फूल आते हैं तो उसको मजबूती देना। अब इसमें जो तीसरी फर्टिलाइज़र हमें मिलानी है वो मिलानी है हमें सीवीड ग्रेन्यूल्स को, क्योंकि फ्रेंड्स सीवीड ग्रेन्यूल्स में बहुत ही अच्छी मात्रा में माइक्रो न्यूट्रिएंट्स पाए जाते हैं, जैसे कि zinc, boron, magnesium, manganese, copper, iron के अलावा और भी बहुत से ऐसे माइक्रो न्यूट्रिएंट्स जो कि पौधे को अच्छी तरीके से बढ़ने के लिए, साथ में अगर उस पर फूल आ रहे हैं तो फूलों को मजबूती देने का काम करते हैं।
अब इन तीनों खादों को अच्छी तरीके से मिला लेते हैं और मिलाने के बाद में गमले की मिट्टी को सूखी रखना है। अच्छी तरीके से गुड़ाई कर लेना है और गुड़ाई करने के बाद में इस बनी हुई खाद को अपने गमले की मिट्टी में डाल देना है। फ्रेंड्स, इस बात का हमेशा ध्यान रखना है कि कोई भी खाद आप गमले में डालें तो उसको बिल्कुल तने के पास नहीं डालना होता है, क्योंकि जो इसकी फीडर रूट्स पौधे की होती हैं वो तने से थोड़ी दूर हटके किनारे की तरफ होती हैं। इसलिए इस खाद को हम किनारे की तरफ डाल रहे हैं जिससे हमारा पौधा तुरंत इसको ले सके। ऊपर से अच्छे से वाटरिंग कर देते हैं जिससे कि ये खाद हमारे पौधे की जड़ तक तुरंत पहुंच जाए। ये सभी प्रोसेस अगर हम अपने नींबू के पौधे पर करते हैं तो निश्चित ही रूप से हमारे नींबू के पौधे पर से ज़्यादा से ज़्यादा फूल जो हैं वो फल में कन्वर्ट हो जाएंगे। तो ये था फ्रेंड्स आज का वीडियो, और आज के वीडियो में मैंने आप लोगों को बताया कि क्या ऐसे कारण होते हैं नींबू के पौधे पर से फूल झड़ने के, किस तरीके से उनको रोका जा सकता है और कौन सी ऐसी फर्टिलाइज़र दें जिससे कि पौधे पर से फूल कम गिरें। तो फ्रेंड्स, वीडियो अगर पसंद आया हो तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करिएगा, और अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा। मिलते हैं किसी नई जानकारी के साथ अगले वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों नमस्कार।